नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं अडानी विलमार स्टॉक के बारे में। रिसेंट में तीन सौ बीस से स्टॉक ने तीन सौ चौवन तक के लेवल्स टच करे हैं। रियल ब्रेकआउट इसका चार सौ दस के ऊपर है, जो स्टॉक को पाँच सौ बीस, छह सौ चालीस और सात सौ बीस प्लस जैसे लेवल्स भी दिखा सकता है। लेकिन इस समय देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये रेंज जो है बिटवीन तीन सौ बीस टू चार सौ दस एक कंसोलिडेट पॉजिटिव रेंज है पॉजिटिव बायसनेस के साथ। तीन सौ बीस के नीचे ही निगेटिव ट्रेंड होगा, तो एक रेंज में ही कंसोलिडेट करते दिख रहा है। आज इस स्टॉक के कामकाज में देखें तो वॉल्यूम काफी नॉमिनल बारह लाख के आसपास का ही वॉल्यूम दिख रहा है। Buyer one lakh ninety thousand, seller लगभग सेवन लाख, यानी सेलर अभी डोमिनेंट है बायर पे, और उसके बाद भी सेलर के बायर पे डोमिनेंट होने के बाद भी जो प्राइस है जो प्राइस है वो क्या ट्रेड कर रहा है, ग्रीन ट्रेड कर रहा है। यानी यहां से आप क्या देखेंगे कि स्टॉक के जो स्ट्रेंथ है वो काफी स्ट्रांग दिख रहे हैं। अब यहां देखें तो रिसेंट की डिलीवरी बेटर दिख रही है। टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो पॉजिटिव बायसनेस के साथ हमने क्या कहा, ट्रेंड कंसोलिडेट में है, लेकिन जो बायसनेस है वो क्या है, वो है पॉजिटिव। यहां देखें पॉजिटिव बायसनेस के साथ सेक्टर को आउट परफॉर्म कर रहा है। यहां एक बार चार्ट देखें तो जो मेजर सपोर्ट था यहीं से मल्टीपल टाइम इसने रिटेस्ट करा, अगेन यहां से रिटेस्ट नहीं कर पाया, एक ब्रेकडाउन हुआ, लेकिन उसके बाद देखेंगे तो इस लेवल के नीचे एक भी कैंडल स्ट्रांग बनते नहीं दिखे और रिवर्सल दिख रहा है। ये पूरा सप्लाई जोन है, इसीलिए देखेंगे वन लाख ओनली बायर और सेवन लाख सेलर। तो मैं ये चाहूंगा कि अगर आप six month to two year hold करना चाहते हैं तो इस जोन में आप ले सकते हैं with S L below two ninety five, जहां four ten, five twenty, six forty और सेवन ट्वेंटी प्लस तक का ये मेजर रेजिस्टेंस है। तो शॉर्ट टर्म जो इस लेवल के जो भी बायर हैं वो चाहे तो यहाँ एग्जिट लेंगे, लेकिन इस लेवल को ब्रेकआउट करें तो सेवन हंड्रेड प्लस तक के पोटेंशियल टारगेट एक्सपेक्ट किया जा सकता है। रिसेंट की खबर क्या थी कि जो लोकल प्लेयर है जो लोकल प्लेयर है उसको मर्ज करेगी, खुद से एक्वायर करेगी, सब्सिडरीज बना सकती है और एफ एम सी जी प्रोडक्ट को।